अब आते हैं अपने क्वेश्चन नंबर 44 पे। तो क्वेश्चन नंबर 44 है, हमारे पास फॉर्मल्डिहाइड है H C H O plus acetaldehyde है C H three C H O on treatment with dilute N A O H, इसको ट्रीट किया है हमने डाइल्यूट एन ए ओ एच के साथ, तो ये फॉर्म करता है कंपाउंड ए, जिसको हम हीट करते हैं तो बन जाता है compound B. When B is treated with H C N it form compound C. जो बी को है उसको ट्रीट करते हैं हम एच सी एन के साथ तो फॉर्म करता है कंपाउंड सी। और जब सी का करते हैं हम रिडक्शन, और सी का रिडक्शन करते हैं हम डिबाल एच के साथ। डिबाल एच क्या होता है? डाई आइसोब्यूटाइल एल्यूमिनियम हाइड्राइड, तो बनता है डी। और डी का जब हम करते हैं हाइड्रोलिसिस, तो डी के हाइड्रोलिसिस से बनता है ई। तो हमें पहचानना है कि ABCD ई क्या होगा। अब देखो, तो हमारे पास जो पहली रिएक्शन है वहां पर क्या बोल रखा है, डाइल्यूट एन ए ओ एच से हम इसको ट्रीट कर रहे हैं। तो डाइल्यूट एन ए ओ एच वाली रिएक्शन कौन सी होती है? डाइल्यूट एन ए ओ एच वाली होती है अल्डोल। मीन्स पहली रिएक्शन में क्या लग रहा है? अल्डोल लग रहा है। तो चलो इसको लगाते हैं। देखो एक के पास अल्फा हाइड्रोजन भी है, तो चलो इसको लिखते हैं पहले। तो हमारे पास कंपाउंड क्या था? हमारे पास कंपाउंड था C H three C H O plus H C H O, और इसको हम ट्रीट कर रहे थे डाइल्यूट बेस के साथ। सो देखो ये वाला जो कंपाउंड है इसको तो वैसे ही लिखो पहले, तो क्या है ये एच सी एच और यहाँ पर क्या है ऑक्सीजन। इसके अल्फा पोजीशन से एक हाइड्रोजन निकाल के इसको दे दो, तो यहाँ पर आ गया। और यहाँ पर क्या बचा C H two C H O. So ये बन गया हमारे पास कंपाउंड ए। फॉर्मूला क्या आया इसका? C H two O H C H two C H O. ये बना फाइनल हमारे पास कंपाउंड ए। नाम क्या होगा इसका? ये कार्बन 1 2 3, तीन कार्बन है, तीन पे क्या है हाइड्रोक्सी है, तो ये हो गया 3 हाइड्रोक्सी। और 3 कार्बन के लिए क्या होता है प्रोपेनल, 3 हाइड्रोक्सी प्रोपेनल हो गया हमारे पास कंपाउंड ए। अब कंपाउंड ए को हमने किया है हीट। तो देखो जब एल्डोल के जो प्रोडक्ट है उसको हम हीट करते हैं तो क्या बनता है, अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड प्रोडक्ट बनता है। तो यहाँ से ओ एच निकल जाएगा और यहाँ से एच निकल जाएगा, तो क्या बनेगा यहाँ पर C H two double bond C H और सी एच ओ। ये बन गया हमारे पास कंपाउंड बी। नाम क्या है कंपाउंड बी का? तो 1 2 3, तीन कार्बन है, तो prop two enal, this is compound B. Compound B को हमने ट्रीट किया है एच सी एन के साथ, तो साइनोहाइड्रिन फॉर्मेशन है, तो स्टार्टिंग से लिख लेते हैं। सो ये हमारे पास है कंपाउंड नंबर बी, इसको हम ट्रीट कर रहे हैं एच सी एन के साथ। तो देखो क्या होगा एच सी एन के साथ ट्रीट करने पे, ओ के पास नेगेटिव चार्ज आएगा तो उसके पास चला जाएगा एच, इसके अलावा जो सी एन है वो अटैच हो जाएगा कार्बन के साथ। सो ये बना हमारे पास सी, दिस इज साइनोहाइड्रिन। अगर इसका आप आईपी नेम करना चाहो तो 1 2 3 4, टोटल 4 कार्बन है और 2 पे क्या अटैच है हाइड्रोक्सी, सो 2 हाइड्रोक्सी और 4 के लिए क्या यूज करते हैं ब्यूट, 3 पे लगा है ईन और कंपाउंड क्या है नाइट्राइल है। सो ये हमारे पास हो गया कंपाउंड सी। अब कंपाउंड सी को हम क्या कर रहे हैं, कंपाउंड सी का हम कर रहे हैं रिडक्शन डिबाल एच के साथ। तो देखो जब इसका हम करते हैं रिडक्शन, तो रिडक्शन से क्या बनता है ये, तो इस साइनोहाइड्रिन का हम कर रहे हैं रिडक्शन। तो देखो जब रिडक्शन करते हैं इसको डिबाल एच के साथ, तो जो सी एन वाला पार्ट किसमें कन्वर्ट हो जाता है, सी एच ओ में। अब देखो रिडक्शन कर रहे हैं तो इस डबल बॉन्ड का क्या होगा, इसका कुछ होगा? तो देखो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि S N C L two और एच सी एल कौन सी रिएक्शन थी, ये स्टीफन थी। तो अगर स्टीफन से किसी को रिएक्शन करते हैं हम तो उसमें जो डबल बॉन्ड है वो भी क्या हो जाता था, सिंगल बॉन्ड में कन्वर्ट हो जाता था। मीन्स डबल बॉन्ड भी रिड्यूस होकर कहाँ चला जाता था, सिंगल बॉन्ड में चला जाता था। मगर अगर हम इसी को ट्रीट करते हैं डिबाल के साथ, तो डिबाल के साथ ट्रीट करने पे जो कंपाउंड है उसमें जो सी एन वाला पार्ट है सिर्फ वही रिड्यूस होगा और बाकी उसमें चेन में कोई भी डबल ट्रिपल बॉन्ड कुछ भी हो चेन में वो रिड्यूस नहीं होंगे, सिर्फ जो सी एन वाला पार्ट है सी एन वाला पार्ट ही रिड्यूस होगा। सो स्टीफन से रिडक्शन पे और डिबाल एच के साथ रिडक्शन पे ये डिफरेंस होता है। स्टीफन में जितने भी डबल बॉन्ड होंगे वो सारे के सारे रिड्यूस होकर सब चले जाएँगे सिंगल बॉन्ड में, और डिबाल एच के साथ रिडक्शन जब करेंगे तो उसमें जो डबल बॉन्ड है वो एज इट इज रहने वाला है, सिर्फ जो सी एन है वो वाला पार्ट जाएगा। सो चलो इसको करके देख लेते हैं। सो जब डिबाल एच से ट्रीट करेंगे तो सब कुछ तो रहने वाला है वैसे ही, सिर्फ जो सी एन वाला पार्ट है, सी एन वाला पार्ट किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, सी एन वाला पार्ट कन्वर्ट हो जाएगा सी एच ओ में। सो ये हमारे पास आ गया कंपाउंड नंबर डी। नाम क्या है इसका, 1 2 3 4। ऐसे नेमिंग करेंगे। 2 पे क्या है हाइड्रोक्सी और 4 कार्बन के लिए ब्यूट, 3 पे लगा है ईन और कंपाउंड क्या है अल्डिहाइड। तो ये हो गया हमारे पास कंपाउंड नंबर डी। अब क्या कर रहे हैं हम, जो कंपाउंड डी है उसका हम कर रहे हैं हाइड्रोलिसिस। सो जो कंपाउंड डी को हम करेंगे एसिडिक हाइड्रोलिसिस, तो यहाँ पर हो जाएगा ऑक्सीडेशन, और ऑक्सीडेशन की वजह से जो हमारे पास सी एच ओ ग्रुप है, the C H O group get converted to the C O O H. So ये हमारे पास आ गया कंपाउंड ई। नाम क्या हो जाएगा इसका, 1 2 3 4, 4 कार्बन, 2 पे क्या अटैच है, 2 पे अटैच है हाइड्रोक्सी, और 4 कार्बन के लिए हम यूज करेंगे ब्यूट, 3 पे लगा है इन और कंपाउंड क्या है ओइक एसिड है। सो ये हो गया हमारे पास compound 2 hydroxy but 3 ene oic acid. This is compound number E. तो इस तरह से हमारे पास जो क्वेश्चन है ये कंप्लीट होता है क्वेश्चन नंबर 44। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 45 के ऊपर। अब आते हैं क्वेश्चन 45 पे। तो हमारे पास एक टर्शरी अल्कोहल है जिसको हम डिहाइड्रेट करते हैं तो मिलता है हमें प्रोडक्ट बी। तो चलो इसको पहले लिख लेते हैं क्या क्या है हमारे पास। सो हमारे पास एक 3 डिग्री का अल्कोहल है और इस 3 डिग्री के अल्कोहल को जो हम करते हैं डिहाइड्रेट, एसिड कैटलाइज्ड डिहाइड्रेशन होता है, तो उससे मिलता है कंपाउंड बी। अब देखो अल्कोहल को डिहाइड्रेट करने से क्या मिलता है, अल्कोहल को डिहाइड्रेट करने से मिलेगा अल्कीन, तो बी हो गया हमारे पास alkene. Ozonolysis of B give compound C and D.
बी का ओजोनोलिसिस, तो बी के ओजोनोलिसिस से मिलता है कंपाउंड सी एंड डी। अब देखो ओजोनोलिसिस जब करते हैं अल्कीन का तो क्या मिलता है, या तो हमें मिलेगा अल्डिहाइड या तो हमें मिलेगा कीटोन, इन दोनों में से ही हमें कोई मिलेगा। Compound C on reaction with KOH gives benzyl alcohol and compound D. जो कंपाउंड सी है इसको जब हम ट्रीट करते हैं KOH से तो ये देता है बेंजाइल अल्कोहल प्लस साथ में देता है कंपाउंड डी। इसके अलावा जब हम डी को ट्रीट करते हैं KOH से तो ये देता है एक अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड प्रोडक्ट, जिसका फॉर्मूला है वो हमें दे रखा है। तो जो अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड प्रोडक्ट है वो ये रहा, दो कार्बन है और कार्बन से जुड़े हुए एक मिथाइल, एक फिनाइल और एक ये। तो चलो इसको पहले लिख लेते हैं। तो जो अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड प्रोडक्ट है वो हमारे पास क्या है, एक तरफ अटैच है मिथाइल, एक तरफ अटैच है फिनाइल और एक तरफ अटैच है ये CO और PH। सो ये हमारे पास पूरी स्केलेटल फॉर्म रिएक्शन की। तो हमें बताना है कि A is form by the reaction of, ये हमारे पास तीन ऑप्शन दे रखे हैं, ए, बी और सी। इन तीनों में से किसके रिएक्शन से ए बनेगा। तो देखो रिएक्शन को उल्टा ले जाना स्टार्ट करते हैं, क्योंकि ए तो हमें पता नहीं है, ये हमारे पास ए है तो ए तो पता नहीं है। तो इसमें दो तरीके हो सकते हैं, या तो जो ऑप्शन है सारे ऑप्शन को आप चेक कर लो कि कौन सा ऑप्शन रिएक्शन के अकॉर्डिंग सही बैठता है। तो अगर ऑप्शन चेक नहीं करने तो रिएक्शन को आप उल्टा भी ले जा सकते हो, दोनों तरीके से आप क्वेश्चन कर सकते हो। तो हम जो दूसरा वाला तरीका है उसको फॉलो करते हैं, हम रिएक्शन को उल्टा ले जाते हैं, तो उससे बहुत सारी चीज़ें आपको क्लियर होती जाएंगी। देखो अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड प्रोडक्ट ये किससे बनता है, ये जब अल्डोल की रिएक्शन पढ़ी है हमने, अल्डोल का जो प्रोडक्ट होता है जब उसको हम हीट करते हैं तो हमारे पास बनता है alpha beta unsaturated product. Means जो ये अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड प्रोडक्ट बना है इसमें क्या रहा होगा, सबसे पहले OH रहा होगा, उस OH के हटने से यहाँ पर क्या आया, डबल बॉन्ड आया। तो देखो जब इसमें OH रहा होगा तब ये कैसा रहा होगा, तो अगर आपको अल्डोल आती है तो पता होगा आपको कि यहाँ पर OH रहा होगा और यहाँ पर CH2 और ये तो वैसा ही CO और PH ऐसा रहा होगा। तो जब इसको गर्म करते हैं तो क्या होता है, यहाँ से OH और यहाँ से एक हाइड्रोजन, ये दोनों निकल के और जो ये वाला कंपाउंड है ये बना होगा। तो ये हमारा फाइनल प्रोडक्ट है, उसके पहले वाली स्टेज ये। अब देखो ये कंपाउंड बना कहाँ से होगा, ये किसी अल्डोल का प्रोडक्ट होगा। तो वो कौन सा रिएक्टेंट है जिसके अल्डोल से ये बनेगा। तो देखो कंपाउंड को अगर हम यहाँ से ब्रेक करें तो हमारे पास क्या बन जाएगा, इधर फिनाइल, ये वाला पहले डबल बॉन्ड के साथ ऑक्सीजन रहा होगा जहां पर H अटैच हुआ होगा, तो ये डबल बॉन्ड के साथ ऑक्सीजन और एक तरफ इसके CH3। तो ये हमारे पास आ गया कंपाउंड एसिटोफिनोन। मीन्स एसिटोफिनोन का अगर आप ट्रीट करोगे KOH के साथ तो ये जो अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड प्रोडक्ट है ये बन जाएगा। ये जो कंपाउंड है ये किसके अल्डोल से बना होगा, तो देखो यहाँ से बीच में से इसको मैंने ब्रेक किया है तो कंपाउंड जो बनेगा वो क्या बनेगा, एसिटोफिनोन। तो देखो एक बार इसको चेक करके देख लेते हैं कि क्या वही कंपाउंड बनेगा जो हमने सोचा। तो ये हमारे पास एसिटोफिनोन है। अब एसिटोफिनोन को आप ले जाओगे अल्डोल में तो कैसा बनेगा, देखो ये इसकी अल्फा पोजीशन, यहाँ से हाइड्रोजन आएगा इस वाले ऑक्सीजन के पास, तो कैसा बन जाएगा ये पी एच, यहाँ पर हो जाएगा ओ एच, इसके नीचे सी एच थ्री अटैच है, यहाँ पर क्या बचा सी एच टू, सी ओ और पी एच। तो ये हमारे पास बन गया इसका अल्डोल प्रोडक्ट। और जब हम इसको करेंगे हीट, तो हीटिंग से क्या होगा, यहाँ से ओ एच और यहाँ से एच निकल जाएगा। तो फाइनली क्या बचेगा, यहाँ पर सी एच थ्री, यहाँ पर हो जाएगा डबल बॉन्ड, ये बचेगा सी एच, ये सी ओ और ये पी एच। तो देखो आ गया, ये हमारे पास जो था अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड प्रोडक्ट, ये बन गया ये वाला सेम। इसका मतलब जो कंपाउंड डी है हमारे पास, कंपाउंड डी क्या है, कंपाउंड डी आ गया हमारे पास एसिटोफिनोन। तो एक चीज फिक्स हुई कि जो कंपाउंड डी है हमारे पास, कंपाउंड डी इज एसिटोफिनोन। तो एसिटोफिनोन का जो फॉर्मूला है वो लिख लेते हैं हम, ये हमारे पास आ गया एसिटोफिनोन। अब देखो अब आते हैं कंपाउंड सी पे। तो सी को जब के ओ एच से ट्रीट करते हैं तो बनता है एक अल्कोहल साथ में एक ई। अब देखो जो के ओ एच है वो दो जगह आता है, एक तो आता है अल्डोल में और एक आता है कैनिजारो में। तो कैनिजारो में बनते हैं दो प्रोडक्ट, देखो यहाँ पर बन रहे हैं दो प्रोडक्ट, मतलब जो सी है वो कोई ऐसा अल्डिहाइड है जिसके पास अल्फा हाइड्रोजन नहीं है। अब देखो उसका जो प्रोडक्ट है वो क्या है, बेंजाइल अल्कोहल, मतलब फिनाइल के ऊपर एक कार्बन होना चाहिए। ऐसा अल्डिहाइड कौन सा होगा जिसके पास बेंजीन के ऊपर एक कार्बन हो। तो ये हमारे पास जो बनेगा compound C that is C H O. अब देखो इसको अगर मैं कैनिजारो में ले जाता हूँ तो कैनिजारो में ले जाने के बाद क्या बनेगा, डिस्प्रोपोर्शनेशन में जाएगा, तो एक तो बन जाएगा हमारे पास रिड्यूस होकर अल्कोहल और एक ऑक्सीडाइज होकर बन जाएगा potassium salt of benzoic acid. मतलब हमारे पास जो कंपाउंड सी है, सी क्या है, बेंजल्डिहाइड। इसके अलावा ये तो हमें दे ही रखा था कंपाउंड, और जो कंपाउंड ई है, ई क्या है, this is potassium salt of benzoic acid. हमारे पास आ गए सी डी ई। अब देखो क्वेश्चन में क्या बोला है, जो सी और डी है, सी और डी बी के ओजोनोलिसिस प्रोडक्ट हैं। अब देखो इसका रिवर्स में ले जाओ ओजोनोलिसिस, तो एसिटोफिनोन और बेंजल्डिहाइड है, तो इसको दोबारा से लिख लेते हैं। ये हमारे पास एसिटोफिनोन, ये हमारे पास हो गया बेंजल्डिहाइड। अब देखो जब इसका करेंगे रिवर्स ओजोनोलिसिस तो क्या होगा, यहाँ से दोनों ऑक्सीजन चले जाएंगे और दोनों को जोड़ दो। सो इन दोनों का जब करेंगे हम रिवर्स ओजोनोलिसिस, तो रिवर्स ओजोनोलिसिस के बाद जो अल्कीन बना हमारे पास उसका स्ट्रक्चर ये आ गया। अब देखो ये अल्कीन कैसे बना था, ये अल्कीन बना था किसी अल्कोहल से। अब अल्कोहल जो टर्शरी वाला कौन सा रहा होगा, इधर फिनाइल, यहाँ पर रहा होगा सी एच थ्री, यहाँ रहा होगा ओ एच, ये सी एच और यहाँ फिनाइल। मीन्स ये हमारे पास अल्कोहल है, उसका आगे स्ट्रक्चर, ये अल्कोहल रहा होगा जिसके एसिड कैटलाइज डिहाइड्रेशन से ये बना होगा अल्कीन। इस अल्कीन के ओजोनोलिसिस से बने होंगे ये दो लोग। ये क्या होगा अल्डोल में, जिससे बना था हमारे पास अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड प्रोडक्ट, और ये कंपाउंड गया था कैनिजारो में जिससे बना था एक अल्कोहल और एक कार्बोक्सिलिक एसिड। तो हमारे पास फाइनली जो ए है वो आ गया ये टर्शरी अल्कोहल।
तो हमें ये जो ऊपर तीन ऑप्शन दे रखे हैं, इन तीन ऑप्शन में देखो कि ये कंपाउंड कहाँ बनता है। देखो हमें चाहिए क्या इसमें, फिनाइल, फिनाइल और एक कार्बन से O H, C H three और सी एच अटैच है। तो चलो इसको यहाँ पर बना लेते हैं और फिर चेक करते हैं कि हमारा कौन सा आंसर आएगा। तो क्या बना था, फिनाइल, इधर सी एच थ्री था, इधर ओ एच, इधर सी एच और इधर फिनाइल। ऐसा कंपाउंड हमें चाहिए। तो देखो इससे बनाते हैं। तो हमारे पास कार्बोनिल है, कार्बोनिल को हमने ट्रीट किया है ग्रिग्नार्ड के साथ। तो देखो इसका जो प्रोडक्ट है, इसका प्रोडक्ट कैसा बनेगा, डायरेक्ट बनाता हूँ। प्रिपरेशन ऑफ अल्कोहल्स में आता है ये। यहाँ पर हो जाएगा ओ एच, इधर सी एच थ्री है और यहाँ अटैच हो जाएगा फिनाइल। सो ये बनेगा इसका प्रोडक्ट, मीन्स ये इससे मैच नहीं कर रहे हैं तो ये नहीं हो सकता, तो इसको काटो। अब आते हैं बी पे। सो बी जो है उसमें एक तरफ फिनाइल है, इधर ओ, इधर एच आ जाएगा, नीचे इसके सी एच थ्री है और यहाँ पर हो जाएगा C H two P H. यही वाला हमारा प्रोडक्ट है, देखो आ गया, ये सेम है। तो कैसे बन रहा है, बी को जब हम ट्रीट करेंगे तो बनेगा हमारे पास ये पूरी रिएक्शन का सीक्वेंस। तो आंसर क्या है इसका, आंसर बी है। सो ये अच्छा क्वेश्चन है काफ़ी। This is question number 45। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 46 के ऊपर। आप इसको कॉपी में साफ सुथरा अलग अलग पॉइंट करके लिखना तो ज़्यादा बेटर अंडरस्टैंडिंग होगी, ठीक है, एक एक पॉइंट अलग अलग करके। बात है क्वेश्चन 46 पे हमें A B C D E पहचानना है। सो हमारे पास एक कंपाउंड ए है जो कि एसाइक्लिक है, जिसको हम ट्रीट करते हैं एच सी एल से, तो कंपाउंड बी और सी मिलते हैं, दो चीज़ें मिलती हैं। इसके अलावा जो कंपाउंड ए है उसका ओजोनोलिसिस करने पे हमें दो चीज़ें मिलती हैं, डी और ई। और जब डी और ई को हम ट्रीट करते हैं कंसनट्रेटेड एन ए ओ एच से तो हमें मिलता है एक sodium salt of carboxylic acid plus एक अल्कोहल। अब देखो कंसनट्रेटेड बेस, अल्कोहल और कार्बोक्सिलिक ये तीनों कहाँ मिलते हैं, ये तीनों मिलते हैं क्रॉस कैनिजारो में। सो कंपाउंड डी और ई जो है ये किसमें जा रहे हैं, ये क्रॉस कैनिजारो में जा रहे हैं। अगर कैनिजारो में जाते तो यहाँ पर क्या होता, सेम नंबर कार्बन के हमें एक अल्कोहल मिलता और एक कार्बोक्सिलिक मिलता। अगर यहाँ पर अलग अलग कार्बन का कार्बोक्सिलिक और अल्कोहल मिल रहा है, मतलब रिएक्शन जो है वो क्रॉस कैनिजारो की है। तो देखो जो हमारे पास कार्बोक्सिलिक है, एक कार्बन का कार्बोक्सिलिक का मतलब हमारे पास एक कार्बन का एल्डिहाइड रहा होगा और ये हमारे पास अल्कोहल है। तो इस अल्कोहल के लिए अगर हम बनाएँगे एल्डिहाइड तो कैसा बनेगा, तो पहले एक कार्बन इसके साथ अटैच है तीन मिथाइल, तो तीन मिथाइल तो पहले पहले इस पर जोड़ लो, तो ये हो गए तीन मिथाइल, इसके साथ एक कार्बन यहाँ पर, तो ये सी एच ओ। सो ये हमारे पास हो गए डी और ई। डी का नाम क्या है, डी इज फॉर्मल्डिहाइड, और ई का नाम क्या है, 1 2 3। ऐसे नहीं करेंगे, दो पे क्या अटैच है, दो मिथाइल, तो 2 2 डाई मिथाइल और तीन कार्बन के लिए प्रोपेनल। सो ये डी हमारे पास आ गया, ई हमारे पास आ गया। तो दो चीज़ें तो यहाँ से फिक्स हुई। अब देखो जो डी और ई है इसमें क्या बोला है, both give Tollens test but does not respond to iodoform test. अब देखो टॉलेंस टेस्ट दे रहा है मतलब दोनों एल्डिहाइड होंगे तो फिक्स है कि दोनों एल्डिहाइड है, हमने बना लिया इसका एल्डिहाइड, और इन दोनों में से कोई भी आयोडोफॉर्म टेस्ट नहीं देगा क्योंकि आयोडोफॉर्म टेस्ट कौन देता है, मिथाइल कीटोन्स, और मिथाइल कीटोन ये है नहीं। और जो डी और ई ये बन कैसे रहे हैं, ये बन रहे हैं ओजोनोलिसिस ऑफ ए से। तो अगर मैं इसका रिवर्स ओजोनोलिसिस ले जाऊं तो रिवर्स ओजोनोलिसिस से हमें जो कंपाउंड ए है वो मिल जाएगा। तो इसका करते हैं रिवर्स ओजोनोलिसिस। तो करने के लिए करना क्या है हमें, जो ऑक्सीजन है ऑक्सीजन को आमने सामने करके लिख लो। तो जो दोनों कंपाउंड के ऑक्सीजन है उसको ऐसे आमने सामने करके लिख लो। अब क्या करो, यहाँ से दोनों ऑक्सीजन निकालो और जो बचा उसे जोड़ दो। तो क्या बचा हमारे पास, ये हमारे पास तीन मिथाइल से अटैच, ये इसका रहा सी एच, फिर डबल बॉन्ड के साथ ये सी एच टू, ये वाला सी एच टू ये रहा। तो ये बन गया हमारे पास अल्कीन ए। देखो फॉर्मूला क्या आ रहा है इसका, सी सिक्स एच ट्वेल्व आ रहा है। नाम क्या होगा इसका, one two three four, three three di methyl और चार के लिए क्या हो जाएगा, ब्यूटीन। तो ये हमारे पास आ गया कंपाउंड ए। इसके अलावा कंपाउंड डी और ई ये तो हमें पता चल ही चुका है। अब कंपाउंड बचे हमारे पास बी और सी पता लगाने हैं। अब देखो बी और सी बन कैसे रहा है, जब हम इस वाले कंपाउंड को ट्रीट करते हैं एच सी एल से तो बनता है कंपाउंड बी और सी। तो चलो इसको एक बार दोबारा लिखते हैं और फिर बनाते हैं कंपाउंड बी और सी। सो इस कंपाउंड को, इस अल्कीन को हम ट्रीट कर रहे हैं एच सी एल से। अब देखो जब एच सी एल से ट्रीट करेंगे तो क्या लगेगा इसमें, इसमें लगेगा मार्कोनिकोव्स रिएक्शन। तो इसमें मार्कोनिकोव्स एडिशन रिएक्शन लगेगा। तो इसमें होगा क्या कि जो नेगेटिव वाला पार्ट है ये किसके साथ अटैच होगा, it attach to those double bonded carbon atom which has less number of hydrogen. तो एक प्रोडक्ट तो इसका ये बन जाएगा सी एच थ्री, यहाँ पर सी एच थ्री, इधर सी एच थ्री, यहाँ पर सी एच, नेगेटिव वाला पार्ट आके यहाँ अटैच हो गया और ये हो जाएगा सी एच थ्री। तो ये जो माइनर वाला प्रोडक्ट है ये तो होगा माइनर प्रोडक्ट। यहाँ पर मेजर क्या होगा, क्योंकि यहाँ पर कार्बोकैटायन बनेगा। अब जब कार्बोकैटायन बनेगा तो उस केस में यहाँ पर मिथाइल शिफ्ट होने की पॉसिबिलिटी है, क्योंकि मिथाइल शिफ्ट होकर क्या होगा, एक हमारे पास मोर स्टेबल टर्शरी कार्बोकैटायन बन जाएगा। अगर आपने पढ़ा है ये मार्कोनिकोव्स का मैकेनिज्म तो आपको समझ आएगा, वरना देखो यहाँ पर ऐसे होगा। अब मैं आपको शॉर्ट में बता देता हूँ कि कैसे कैसे जो मैकेनिज्म है वो गया। तो यहाँ पर जब ये रिएक्शन हो रही होगी तो उस केस में जो सबसे पहला कार्बोकैटायन बना होगा वो कार्बोकैटायन कैसा बना होगा, वो ये वाला कार्बोकैटायन बना होगा। अब यहाँ पर पॉसिबिलिटी है कि अगर ये वाला मिथाइल इस वाले कार्बन पे शिफ्ट कर जाए तो जो नेक्स्ट एक मोर स्टेबल कार्बोकैटायन जो बनेगा वो कैसा बनेगा, वो इस तरह का एक टर्शरी कार्बोकैटायन बन जाएगा मिथाइल शिफ्ट होने की वजह से।
तो क्योंकि टर्शरी कार्बोकेटाइन ज़्यादा स्टेबल होते हैं तो ये बनाएंगे मेजर प्रोडक्ट, मीन्स जो नेगेटिव वाला पार्ट है, नेगेटिव वाला पार्ट आएगा यहाँ पर और इसके साथ अटैच हो जाएगा। सो यहाँ पर ये सी एच थ्री, एक ऊपर सी एच थ्री, यहाँ पर सी एल और ये सी एच, ये सी एच थ्री और एक यहाँ पर सी एच थ्री। तो ये वाला जो बनेगा ये बनेगा मेजर प्रोडक्ट। इसके अलावा माइनर हमने यहाँ बना लिया। सो बी हमारा मेजर था और सी माइनर था, तो ये जो माइनर प्रोडक्ट है दिस इज सी और जो मेजर प्रोडक्ट है दिस इज बी। आईयूपीएसी नेम आप इसके लिख ही सकते हो, यहाँ से काउंटिंग करेंगे वन टू, ये थ्री और ये four, two chloro two three dimethyl और चार कार्बन के लिए ब्यूटेन। माइनर वाले का नाम क्या हो जाएगा, यहाँ से काउंटिंग स्टार्ट करेंगे one two three four, three chloro two two dimethyl butane. So ये हमारे पास सारे कंपाउंड आ गए ABCDE। तो देखो हमने इसको अप्रोच कैसे किया, हमारे पास जो प्रोडक्ट थे हम उसको उल्टा लेते गए, तो वहाँ से उल्टा ले जा ले जाके हमारे पास सारे कंपाउंड बन गए, जिसमें से कंपाउंड डी हमारा था फॉर्मल्डिहाइड, कंपाउंड डी हमारा था two two dimethyl propanal, compound A हमारे पास था थ्री थ्री डाई मिथाइल ब्यूटीन और बी और सी ये रहे, ये रहा बी हमारे पास और ये रहा सी हमारे पास। तो इस तरह से हमारे पास ये वाला क्वेश्चन हो गया। दिस इज क्वेश्चन नंबर 46। आप अगर इसको कर रहे हो तो नोट्स बना के इसको करो कॉपी में उतार के, तो ज़्यादा क्लियर होगा आपको, क्योंकि कॉपी में आपको एक साथ सारा दिख जाएगा। यहाँ पर स्क्रीन छोटी है, इसकी वजह से जो सारा क्वेश्चन है वो एक बार में अपीयर नहीं हो पाएगा। आप इसको कॉपी में लिखो स्टेप बाय स्टेप जैसे बताया है, एक बार उसको आप दोबारा देखो फिर ज़्यादा क्लियर होगा। तो दिस इज क्वेश्चन नंबर 46। नाउ मूव टू क्वेश्चन नंबर 47। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। सो हमारे पास इथेन है, इथेन को हम ट्रीट कर रहे हैं सी एल टू से इन प्रेजेंस ऑफ लाइट। तो क्या हो जाता है यहाँ पर, जो एच सी एल है, एक एच यहाँ से और एक इसका सी एल निकल जाएगा और एक सी एल यहाँ जुड़ जाएगा, तो ये हमारा पास क्या बन गया, दिस इज इथाइल क्लोराइड, और यहाँ से एच सी एल जो है निकल गया। अब इथाइल क्लोराइड को हम ट्रीट कर रहे हैं अल्कोहलिक के से, तो देखो एक्वस के से क्या बनता है अल्कोहल, और अल्कोहलिक से क्या बनता है अल्कीन। तो यहाँ पर हमारे पास बन जाएगा ये अल्कीन, दिस इज इथीन। अब इस इथीन को ट्रीट कर रहे हैं हम सी एल टू से पहले स्टेप में, दूसरे स्टेप में ट्रीट कर रहे हैं एन ए एन एच टू के साथ। तो देखो इसको हम कर लेते हैं डिटेल में। सो हमारे पास C H two C H two ethene है, इसको हम ट्रीट कर रहे हैं सी एल टू के साथ। सो क्या बन जाएगा, यहाँ पर जो डबल बॉन्ड है वो हट जाएगा और इन दोनों के पास सी एल आ जाएगा। अब जब इसको हम ट्रीट करेंगे एन ए एन एच टू के साथ तो क्या होगा, यहाँ से ये प्रिपरेशन ऑफ एल्काइंस में आता है, तो जब इसको ट्रीट करेंगे एन ए एन एच टू के साथ तो क्या होगा, यहाँ से पहले एक सी एल हटा, डबल बॉन्ड आ गया और यहाँ पर सी एच टू, फिर दोबारा से इसको ट्रीट करेंगे एन ए एन एच टू के साथ तो यहाँ पर दोनों सी एल हट जाएंगे और फाइनली हमारे पास क्या बन जाएगा, फाइनली हमारे पास बन जाएगा अल्काइन। और यहाँ पर जो अल्काइन बना है वो कौन सा है, दिस इज इथाइन। तो हमारे पास जो ये वाला प्रोडक्ट आया है सी, सी क्या है, सी इज इथाइन। देखो जब इसको ट्रीट करेंगे एच सी एल के साथ तो एच सी एल से ट्रीट करने पे क्या होगा, यहाँ पर हो जाएगा सी एल और बाकी जो डबल बॉन्ड है वो आ जाएगा यहाँ पर। इसके अलावा जो बॉन्ड है सबके पूरे कर लो, तो इसके चार हो ही रहे हैं, यहाँ पर हो गए चार। मगर जब हम इसको ट्रीट करेंगे एक्सेस ऑफ एचसीएल के साथ तो यहाँ पर क्या होगा, ये हो जाएगा C H three, double bond पूरा हट जाएगा और यहाँ पर आ जाएगा एक सी एल और यहाँ पर भी आ जाएगा एक सी एल। क्या बनेगा, वन वन डाइक्लोरो इथेन। तो जब हम अल्काइन को ट्रीट करते हैं एक्सेस ऑफ एचसीएल के साथ तो क्या देता है, ये देता है एक जेमिनल डाईहेलाइड। तो ये हो गया हमारे पास वन वन डाइक्लोरो इथेन। और ये कंपाउंड कौन सा है, दिस कंपाउंड इज डी। तो डी बन गया हमारे पास जेमिनल डाईहेलाइड। उसको हमने ट्रीट किया है एक्वस के से। अब देखो एक्वस के से क्या बनता है, एक्वस के से हो जाता है अल्कोहल। तो जब हम इसको ट्रीट करेंगे एक्वस के से तो क्या होगा, यहाँ पर जो सी एल वाला पार्ट है, सी एल वाला पार्ट कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, ओ एच में। तो हमारे पास मिल जाएगा ये diol, this is ethane one one diol. ये हमारे पास कंपाउंड हो गया ई। सो इस तरह से हमारे पास सारे कंपाउंड आ गए। ए आ गया इथाइल क्लोराइड, बी आ गया इथीन, सी आ गया इथाइन, डी हमारे पास था जेमिनल डाइहेलाइड और ई हमारे पास डाई अल्कोहल था। सो इस तरह से क्वेश्चन पूरा होता है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 48 के ऊपर। सो हमारे पास एक एरोमेटिक कंपाउंड है एक्स, जिसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला दे रखा है C nine H ten O, which gives the following chemical test. तो चलो पहले लिखते हैं इसकी स्केलेटल फॉर्म। तो C nine H ten O, अभी कौन कौन से टेस्ट देता है, पहला तो ये two four D N P test जो है वो पॉजिटिव देता है, reduces Tollens undergo Cannizzaro, Tollens positive देगा, और जो कैनिजारो रिएक्शन है, कैनिजारो रिएक्शन में भी जाता है, मीन्स कैनिजारो भी पॉजिटिव दे रहा है। On vigorous oxidation it gives one two benzene dicarboxylic acid. अगर हम इसका करते हैं विगरस ऑक्सीडेशन, तो विगरस ऑक्सीडेशन से क्या बनता है, benzene one two dicarboxylic acid. तो benzene one two dicarboxylic acid का फॉर्मूला क्या होता है, ये होता है हमारे पास benzene one two dicarboxylic acid. Identify X and write the IUPAC name, also write the reactions involved in the formation of the above mentioned product. तो देखो यहाँ से हमें पता क्या क्या चलता है, अगर टू फोर डी दे रहा है इसका मतलब वो क्या है, कार्बोनिल है। अब कार्बोनिल है तो इट कैन बी अल्डिहाइड और इट कैन बी कीटोन। दूसरी बात बोलता है कि टॉलेंस रिएक्शन दे रहा है पॉजिटिव। अब टॉलेंस कौन पॉजिटिव देते हैं, टॉलेंस सिर्फ अल्डिहाइड पॉजिटिव देते हैं। इसका मतलब कंपाउंड क्या है हमारे पास, यहाँ से फिक्स हो गया, कंपाउंड हमारे पास अल्डिहाइड है। इसके अलावा जो कंपाउंड है वो कैनिजारो रिएक्शन भी पॉजिटिव दे रहा है, और कैनिजारो कौन देते हैं, जिसके पास अल्फा हाइड्रोजन नहीं होता है। तो जिसके पास अल्फा हाइड्रोजन नहीं होता है वो होते हैं हमारे पास कैनिजारो में जाने वाले। इसके अलावा ऑक्सीडेशन से क्या बनता है हमारे पास, डाई कार्बोक्सिलिक एसिड बनता है, मतलब इसके पास दो ऐसे ग्रुप है जहां पर कार्बन अटैच है अलग अलग पोजीशन पे। तो अब जो C nine H ten O है इसको बनाते हैं। अब बनाते हैं कंपाउंड एक्स को, और ये हमारे पास एक एरोमेटिक कंपाउंड है, क्योंकि जो हमें मिला है प्रोडक्ट उसमें क्या है, एक एरोमेटिक कंपाउंड आ रहा है ऑक्सीडेशन। तो एक तो रिंग हमारे पास होगी ही इसके अलावा इसके दो पोजीशन पे कुछ लगा हुआ है, उसमें देखो रिएक्शन एक तो जा रही है कैनिजारो में, मतलब एक तो इसके पास ऐसा अल्डिहाइड होगा जो कि अल्फा हाइड्रोजन के साथ नहीं होगा, तो एक तो ये हो गया। इसके अलावा अगर हम यहाँ पर सी एच टू और सी एच थ्री ये वाला ग्रुप जोड़ दें तो देखो कंपाउंड का फॉर्मूला पूरा हो जाता है। कंपाउंड के पास हमारे पास हो गए नौ कार्बन, हाइड्रोजन हो गए कितने, चार तो हो गए रिंग से, पाँच छः सात आठ नौ और एक यहाँ से दस, दस हाइड्रोजन हो गए, एक ऑक्सीजन हो गया। सो ये हमारे पास हो गया पूरा कंपाउंड का फॉर्मूला। तो ये जो हमारे पास कंपाउंड आया एक्स, इसका नाम क्या हुआ, ये सी एच ओ है और यहाँ पर ये सी टू एच फाइव है। तो टू पे क्या है, इथाइल, और कंपाउंड क्या है, बेंजल्डिहाइड। तो जो कंपाउंड एक्स है, कंपाउंड एक्स क्या हो गया हमारे पास, टू इथाइल बेंजल्डिहाइड। अब इसका हम कर रहे हैं क्या, सबसे पहले करते हैं इसका two four D N P. तो जब इसको हम ट्रीट करेंगे टू फोर डी एन पी के साथ तो जो प्रोडक्ट बनेगा वो क्या बनेगा, तो सबसे पहले जो टू फोर डाइनाइट्रोफिनाइल हाइड्राजीन है, तो टू फोर डाइनाइट्रोफिनाइल हाइड्राजीन को बनाओ। यहाँ से क्या होगा, यहाँ से ऑक्सीजन और यहाँ से हाइड्रोजन, इसको निकाल लो और जो बचा उसे जोड़ दो। सो ये हमारे पास हो गया टू फोर डाइनाइट्रोफिनाइल हाइड्राजोन प्रोडक्ट। ये हमारे पास पहली रिएक्शन कंप्लीट। अब आते हैं दूसरी रिएक्शन पे। दूसरा क्या बोला है कि कंपाउंड जो है वो टॉलेंस टेस्ट पॉजिटिव दे रहा है। तो देखो जो हमारे पास बेंजल्डिहाइड टाइप के कंपाउंड होते हैं, बेंजल्डिहाइड जो है वो टॉलेंस टेस्ट पॉजिटिव देता है, फेलिंग नहीं देता है। तो यहाँ पर जब इसको हम ट्रीट करेंगे टॉलेंस रिएजेंट के साथ, टॉलेंस रिएजेंट के साथ ट्रीट करने पे कंपाउंड क्या करेगा, सिल्वर मिरर बना लेगा। एक तो यहाँ पर जो सिल्वर मिरर है वो बन जाएगा, ये वाला पार्ट कन्वर्ट हो जाएगा सी ओ एच में और ये रहने वाला है वैसे ही। इसके अलावा जो बाई प्रोडक्ट है उसको लिख दो, एन एच थ्री निकल जाएगा और क्या निकल जाएगा, वाटर निकल जाएगा। तो ये हमारे पास हो गया सेकंड रिएक्शन जो कि टॉलेंस टेस्ट पॉजिटिव दे रहा है। तो ये हो गया हमारी टॉलेंस की रिएक्शन। थर्ड पे आते हैं। थर्ड रिएक्शन है कि कैनिजारो रिएक्शन भी पॉजिटिव दे रहा है, तो चलो इसका कैनिजारो भी लिख लेते हैं। सो हमारे पास ये वाला कंपाउंड है जिसके पास अल्फा हाइड्रोजन नहीं है बेंजल्डिहाइड का। जब हम इसको ले जाते हैं कैनिजारो में, इसको हम ट्रीट करेंगे कंसंट्रेटेड बेस के साथ, तो क्या होगा कि जो अल्डिहाइड वाला पार्ट है एक बार तो वो ऑक्सीडाइज होगा और एक बार रिड्यूस होगा। तो जब रिड्यूस होगा तो बना लेगा अल्कोहल, और जब ऑक्सीडाइज होगा तो क्या बना लेगा, ऑक्सीडाइज होकर बना लेगा कार्बोक्सिलिक एसिड, और नीचे तो सी टू एच फाइव रहेगा दोनों में। तो ये हमारे हो गए इसके कैनिजारो प्रोडक्ट। कौन सी रिएक्शन गई है, कैनिजारो। और इसके जो प्रोडक्ट बने वो क्या बने, तो इसका नाम क्या होगा, तो इसको तो ले लो एज ए सब्स्टिट्यूएंट। तो वन टू, टू पे क्या अटैच है, इथाइल, तो टू इथाइल और कंपाउंड क्या है, फिनाइल, और ये सब किस पे अटैच है, वन पे अटैच है, किसके, इथेनॉल के। तो ये हो गया हमारे पास कंपाउंड अल्कोहल वाला। इसके अलावा अगर कार्बोक्सिलिक देखें तो टू पे क्या अटैच है, इथाइल, और कंपाउंड क्या है, बेंजोइक एसिड है। तो ये हमारे पास हो गए दोनों कैनिजारो प्रोडक्ट। फोर्थ रिएक्शन बोलता है कि फोर्थ रिएक्शन में हम उसको कर रहे हैं ऑक्सीडाइज। तो ये देखो ये तो बहुत सिंपल है, तो अगर हमारे पास ऑक्सीडेशन में क्या होता है, तो जब हम कभी भी करते हैं ऑक्सीडेशन तो बेंजीन के ऊपर irrespective of the carbon atoms, कितने भी कार्बन एटम हो, उसका जो रिजल्टेंट होता है वो क्या होता है, वो एक ही होता है और वो किसमें चले जाते हैं, वो चले जाते हैं कार्बोक्सिलिक एसिड में। तो ये हमारे पास हो गया benzene one two di carboxylic acid. इस तरह से हमारे पास जितनी रिएक्शन दे रखी थी सारी होगी कंप्लीट। तो ये हमारे पास था क्वेश्चन नंबर 48। क्वेश्चन 49 है, we have a alcohol A C four H ten O. तो एक हमारे पास अल्कोहल है C four H ten O. On oxidation with acidified potassium dichromate gives carboxylic acid B. तो अगर हम इसको ट्रीट करते हैं acidified K two C R two O seven से, तो ये हमें देता है कंपाउंड बी। और बी का फॉर्मूला क्या है, C four H eight O two, C four H eight O two. ये हमारे पास बी है। Compound A when dehydrated with concentrated sulphuric acid at 443। तो जब हम इसको ट्रीट करते हैं कंसंट्रेटेड सल्फ्रिक एसिड के साथ एट 443, तो क्या बनता है ये, गिव्स कंपाउंड सी। तो ये देता है हमें compound C. Treatment of C with aqueous H two S O four gives compound D. तो जब हम सी को ट्रीट करते हैं एक्वस एच टू एस ओ फोर से, तो मिलता है हमें कंपाउंड डी, जिसका जो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है सी फोर एच टेन ओ है, which is isomer of A. और ये क्या है, ए का आइसोमर है। Compound D is resistant to oxidation but A can be easily oxidise. जो कंपाउंड डी है ऑक्सीडाइज नहीं होता है और जो ए है it can be oxidise easily. तो हमें पहचानना है ABCD और उनके लिखने में स्ट्रक्चर। तो देखो H two S O four four forty three kelvin, ये कहाँ पर आती है रिएक्शन, ये रिएक्शन आती है अल्कोहल्स की रिएक्शन है, ये अल्कोहल की केमिकल प्रॉपर्टी में आती है। मीन्स जो हमारे पास compound C four H ten O है, ये क्या है, अल्कोहल है। तो चलो इसको बनाते हैं पहले एक अल्कोहल। तो C H three, C H two, C H two, C H two और ओ एच। क्या फॉर्मूला बना इसका, सी फोर हो गए, एच कितने हो गए, तीन दो पाँच दो सात आठ नौ दस, एच टेन और एक ऑक्सीजन। सो ये था हमारे पास C four H ten O. तो ये हो गया हमारे पास कंपाउंड ए। नाम क्या है इसका, ब्यूटेनॉल। अब इसको हम ट्रीट करते हैं acidified K two C R two O seven के साथ। तो ये क्या होता है, ये एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है। तो जब इसको ऑक्सीडाइज करेंगे तो क्या बन जाएगा, हमारे पास चार कार्बन का बन जाएगा कार्बोक्सिलिक एसिड। तो ये क्या हो गया हमारे पास, दिस इज ब्यूटेनोइक एसिड। तो ये हमारे पास आ गया compound C four H eight O two. A और बी दोनों आ गए। अब हम करते हैं ए को डिहाइड्रेट सल्फ्रिक एसिड के साथ एट 443 केल्विन। तो जब हम इसको करेंगे डिहाइड्रेट, इसमें डाल देंगे एच टू एस ओ फोर, तो क्या होगा, अल्कोहल को जब करते हैं डिहाइड्रेट तो क्या बनता है, अल्कोहल के डिहाइड्रेशन से बन जाता है अल्कीन। तो ये हमारे पास हो गया alkene, this is compound number C. नाम क्या है इसका, ब्यूटीन। और जब इसको हम ट्रीट करते हैं सल्फ्रिक एसिड के साथ, और इस समय हमने कौन सा सल्फ्रिक एसिड यूज किया है, डाइल्यूट सल्फ्रिक एसिड यूज किया है। सो यहाँ पर क्या होगा कि एच ओ एच के साथ हमने इसको ट्रीट किया है, तो इसमें मार्कोनिकोव्स रूल फॉलो होगा, और मार्कोनिकोव्स रूल फॉलो होके जो नेगेटिव वाला पार्ट है वो कहाँ अटैच हो जाएगा, जिसके पास कम हाइड्रोजन है। तो यहाँ पर क्या होगा, C H three C H two, यहाँ पर आ जाएगा सी एच, ऊपर आ जाएगा ओ एच और यहाँ आ जाएगा सी एच थ्री। नाम क्या होगा इसका, ब्यूटेन टू ऑल। इसका भी फॉर्मूला क्या हुआ, सी फोर एच टेन ओ। अब देखो जो ब्यूटेन टू ऑल है और ब्यूटेनॉल है, ये दोनों क्या है एक दूसरे के, ये दोनों एक दूसरे के आइसोमर हैं। क्योंकि ये वन डिग्री अल्कोहल है तो ये इजीली ऑक्सीडाइज हो सकता है, और जो टू डिग्री अल्कोहल है ये इजीली ऑक्सीडाइज नहीं होगा। सो ये हमने लिख दिया सारे नाम और सारे रिएक्शंस। तो ये होगा हमारे पास कंपाउंड ABCD चारों हो गए और क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन हो गया। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी के ऊपर। तो हमारे पास एक कंपाउंड ए है जिसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला दे रखा है हमें C six H six O and gives a characteristic colour with aqueous F E C L three. तो सी सिक्स एच सिक्स ओ ये हमारे पास कंपाउंड है, इसको हम ट्रीट करते हैं F E C L three के साथ। अब देखो F E C L three किसके साथ आता है, तो ये कैरेक्टरिस्टिक कलर देता है। तो F E C L three test किसके लिए आता है, F E C L three test आता है फिनॉल्स के लिए। सी सिक्स एच सिक्स ओ, तो हमारे पास ये कंपाउंड तो फिनॉल हो गया, पहली बात फिक्स हो गई। आगे बोलता है when A is treated with NaOH and CO2 at 400 Kelvin under pressure it gives compound B. तो जो हम इसको ट्रीट करते हैं NaOH और CO2 के साथ तो ये देता है compound B. Compound B on acidification gives compound C. इसको हम ट्रीट करते हैं एसिड के साथ तो ये देता है compound C. Compound C react with acetyl chloride to form D which is a popular pain killer. तो कंपाउंड जो सी है उसको हम ट्रीट करते हैं एसिटाइल क्लोराइड के साथ। तो एसिटाइल क्लोराइड क्या होता है, C H three C O C L, तो मिलता है हमें कंपाउंड डी। और कंपाउंड डी क्या है, पेन किलर है। अब देखो यहाँ से अगर आपको अल्कोहल फिनॉल ईथर फिनॉल की रिएक्शन याद है तो यहाँ से क्वेश्चन ऐसे ही हो जाएगा। तो NaOH और CO2 ये कौन सी रिएक्शन में आते हैं, कोल्बे रिएक्शन के अंदर। मतलब फिनॉल को जब हम ले जाएँगे कोल्बे इलेक्ट्रोलिसिस में तो क्या बनता है, फिनॉल को जब ले जाते हैं हम कोल्बे के अंदर तो क्या बनता है, यहाँ पर, यहाँ पर आ जाएगा OH और यहाँ COOH। तो नाम क्या है इसका, सैलिसिलिक एसिड। यहाँ पहले बनेगा Na और Na को जब हम हाइड्रोलाइज करेंगे एसिड के साथ तो Na हटके और यहाँ पर क्या आ जाएगा, Na हटके आ जाएगा OH, तो COOH। तो ये हमारे पास बन गया सैलिसिलिक एसिड। और ये हमारे पास क्या है, sodium salt of salicylic acid है। तो B बन गया हमारे पास, C बन गया। अब जब सैलिसिलिक एसिड को हम ट्रीट करते हैं एसिटाइल क्लोराइड के साथ तो क्या होगा, तो चलो इसको हम डिटेल में लिख लेते हैं। सो ये हमारे पास हो गया सी ओ एच, ये ओ एच, ये हमारे पास सैलिसिलिक एसिड। इसको हम ट्रीट कर रहे हैं एसिटाइल क्लोराइड के साथ। तो देखो क्या होगा, यहाँ से एच और यहाँ से सी एल, इसको निकालो और जो बचा उसे जोड़ दो। तो यहाँ पर क्या आ गया, ऊपर तो सी ओ एच है ही है, दिस इज एस्पिरिन। और एस्पिरिन क्या है, it is antipyretic and analgesic. Antipyretic का मतलब क्या होता है, रिलीफ फीवर, बुखार कम करती है। इसके अलावा एनाल्जेसिक का मतलब क्या होता है, रिलीव्स पेन। तो ये हो गया हमारे पास कंपाउंड जो बना हमारे पास वो बना एस्पिरिन, और ये कंपाउंड है ये डी, तो कंपाउंड डी एस्पिरिन हो गया। रिएक्शन हमने इसकी लिख दी। इसके अलावा कंपाउंड सी सैलिसिलिक एसिड है, compound B sodium salt of salicylic acid है, और कंपाउंड जो हमारे पास ए था ये क्या निकला हमारे पास, ए निकला फिनॉल। और जब इसको हम ट्रीट करेंगे तो क्या बनता है, तो इसके ट्रीट करने से हमारे पास यहाँ बनता है, ये हो जाएगा सिक्स, ये एफ ई। इस कंपाउंड का जो कलर होता है वो क्या होता है, वॉयलेट होता है। यहाँ पर सिंगल ओ आएगा, तो इस कंपाउंड का कलर होता है वॉयलेट। तो इस तरह से हमने सारी रिएक्शन जो है वो लिख ली कि क्या क्या बना हमारे पास। तो दिस इज क्वेश्चन नंबर फिफ्टी। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन के ऊपर। क्वेश्चन फिफ्टी वन हमारे पास एक ईथर है C five H twelve O, C five H twelve O, ये क्या है, ईथर है, इसको ए बोला है। इसको हम ट्रीट करते हैं excess of hot concentrated H I, H I से ट्रीट करते हैं तो ये फॉर्म करता है produce two alkyl halides which on hydrolysis form B and C. So ये प्रोड्यूस करेगा दो एल्काइल हैलाइड, जिसको जब हम करेंगे हाइड्रोलाइज तो फॉर्म करेगा बी और C. Oxidation of B gives an acid D, तो अगर हम इसका करते हैं ऑक्सीडेशन तो मिलता है हमें डी, और डी क्या है, एक एसिड है। Whereas oxidation of C gives a ketone E, अगर हम इसका करते हैं ऑक्सीडेशन तो हमें मिलता है ketone E. Deduce the structures of A B C D E, तो हमें पहचानने हैं ए बी सी डी ई के स्ट्रक्चर्स। अब देखो ऑक्सीडेशन से कीटोन मिल रहा है, इसका मतलब वो कहीं ना कहीं टू डिग्री होगा। तो चलो पहले एक ऐसा ईथर बनाते हैं जो कि एच आई से ट्रीटमेंट पे टू डिग्री का अल्काइल हैलाइड देता हो। तो पांच कार्बन हमारे पास फॉर्मूला है C five H twelve O, इसको लेके हमें एक टू डिग्री का ऐसा कंपाउंड बनाना है जो कि कम से कम एक कीटोन तो दे ही। तो ये हमारे पास आ गया कंपाउंड ए, पांच कार्बन के साथ ऐसा ईथर बन सकता है। अगर हम इसका नामकरण करें तो नाम क्या होगा इसका, वन टू थ्री। टू पे क्या अटैच है, ये वाला कंपाउंड अटैच है, और ये क्या है, इथॉक्सी है। तो टू पे क्या अटैच है, इथॉक्सी, और कंपाउंड है क्या, प्रोपेन। तो ये हमारे पास कंपाउंड ए आ गया टू इथॉक्सी प्रोपेन। और जब हम इसको ट्रीट करेंगे एच आई के साथ, तो एच आई के साथ ट्रीटमेंट पे क्या होगा, जो नेगेटिव वाला पार्ट है, जो आई वाला पार्ट है, वो तो चले जाएगा हमारे पास इसके साथ, प्लस साथ में जो हमारे पास ये बचा हुआ है C H three C H two, यहाँ पर ओ, और जो एच वाला पार्ट है वो आ जाएगा इसके पास। तो ये हमारे पास बन गए दो प्रोडक्ट। अब देखो क्वेश्चन में क्या बोला है, क्वेश्चन में बोला है हमारे पास कंसंट्रेटेड एच आई है जो कि प्रोड्यूस कर रहा है दो अल्काइल हैलाइड। तो जब कंसंट्रेटेड एच आई है तो इसमें क्या होगा कि जो रिएक्शन है वो एक बार दोबारा से होगी एच आई के साथ, क्योंकि एच आई तो हमने कंसंट्रेट ले रखा है, तो कंसंट्रेटेड एच आई के साथ जो अल्कोहल वाला पार्ट है वो भी किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, वो भी अल्काइल हैलाइड में कन्वर्ट हो जाएगा। तो एक तो हमारे पास अल्काइल हैलाइड ये वाला हो गया, तो ये अल्कोहल है ये भी किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, ये भी कन्वर्ट हो जाएगा अल्काइल हैलाइड में। तो ये हमारे पास आ गया अल्काइल हैलाइड। तो एक अल्काइल हैलाइड तो हमारे पास ये मिला और दूसरा अल्काइल हैलाइड हमारे पास ये मिला। अब इन दोनों अल्काइल हैलाइड का हम क्या कर रहे हैं, हाइड्रोलिसिस कर रहे हैं। तो चलो पहले कर लेते हैं इनका हाइड्रोलिसिस। तो ये हमारे पास था एक अल्काइल हैलाइड और ये है हमारे पास दूसरा अल्काइल हैलाइड। तो जब हम करते हैं इनका हाइड्रोलिसिस, तो हाइड्रोलिसिस से क्या होगा कि जो आई है ये कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, ये आई कन्वर्ट हो जाएगा अल्कोहल में। यहाँ से एच और आई ये निकल जाएँगे और जो ओ एच है वो आ जाएगा इसके ऊपर। तो यहाँ पर ये बन गया अल्कोहल। यहाँ पर लिखा हुआ है दो अल्काइल हैलाइड बने, उसके बाद which on hydrolysis form compound B and C. तो ये हमारे पास कंपाउंड आ गए बी और सी। सी का नाम क्या है, इथेनॉल, और बी का नाम क्या है, प्रोपेन टू ऑल। तो ये हमारे पास कंपाउंड आ गए बी और सी। ये हमने लिख लिया था। ये हमारे पास क्या था, टू इथॉक्सी प्रोपेन, बी हमारे पास आ गया प्रोपेन टू ऑल और सी हमारे पास आ गया इथेनॉल। अब आगे क्वेश्चन क्या बोलता है, कंपाउंड बी को जब ऑक्सीडाइज करते हैं तो कंपाउंड बी के ऑक्सीडेशन से बनता है कीटोन। ये कंपाउंड बी है, जो कंपाउंड बी को ऑक्सीडाइज करेंगे तो अल्कोहल के टू डिग्री अल्कोहल के ऑक्सीडेशन से क्या बनता है, टू डिग्री अल्कोहल से बनेगा कीटोन। तो ये हमारे पास जो बी था, बी के ऑक्सीडेशन से क्या मिला, बी के ऑक्सीडेशन से मिला हमारे पास एसीटोन। इसके अलावा कंपाउंड सी को ऑक्सीडाइज कर रहे हैं तो क्या मिल रहा है, एसिड मिल रहा है। तो जब इथेनॉल को हम ऑक्सीडाइज करेंगे, ये नेक्स्ट रिएक्शन, तो जब यहाँ पर हमने इथेनॉल को ऑक्सीडाइज किया तो इथेनॉल के ऑक्सीडेशन से क्या मिलेगा, इथेनॉइक एसिड। इथेनॉइक एसिड जो है वो कंपाउंड डी है और कंपाउंड डी जो है वो कीटोन है। तो ये होगा हमारे पास क्वेश्चन। तो एक बार दोबारा से समअप करते हैं इसको। हमारे पास एक कीटोन था जिसका फॉर्मूला था सी फाइव एच ट्वेल्व ओ। तो ये हमारे पास जो कीटोन है वो ये निकला टू इथॉक्सी प्रोपेन। इसको जो हम ट्रीट कर रहे थे कंसंट्रेटेड एच आई के साथ, तो कंसंट्रेटेड एच आई के साथ ट्रीट करने पे क्या मिला हमारे पास, दो अल्काइल हैलाइड, एक मिला हमारे पास टू डिग्री का अल्काइल हैलाइड, एक मिला वन डिग्री का अल्काइल हैलाइड। इसे हमने किया था हाइड्रोलाइज। तो जब इनको हाइड्रोलाइज किया तो हमारे पास दो कंपाउंड मिले थे बी और सी। तो बी हमारे पास प्रोपेन टू ऑल था और सी हमारे पास इथेनॉल था। जब बी को हमने हाइड्रोलाइज किया तो बना एक हमारे पास कीटोन, वो आ गया एसीटोन। और जब हमने जो कंपाउंड सी है इसको ऑक्सीडाइज किया तो ऑक्सीडाइज करने पे हमारे पास मिला कंपाउंड डी जो कि एक एसिड है। तो ये हो गया हमारे पास इस तरह से क्वेश्चन नंबर 51। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 52 के ऊपर। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 52 पे। सो हमारे पास फिनॉल है, फिनॉल को हम ट्रीट कर रहे हैं कंसंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड के साथ, तो बनता है वाई। तो चलो पहले इसको लिख लेते हैं। तो हमारे पास फिनॉल है और फिनॉल को हम ट्रीट कर रहे हैं कंसंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड के साथ, तो क्या बन रहा है, वाई बन रहा है। और जो वाई है, वाई को हम ट्रीट कर रहे हैं कंसंट्रेटेड नाइट्रिक एसिड के साथ, तो कंसंट्रेटेड नाइट्रिक एसिड के साथ ट्रीट करने पे बन रहा है जेड। तो यहाँ पर दो चीज़ें आती हैं, एक तो आप याद रखना commercial preparation of picric acid. Picric acid का कमर्शियल प्रिपरेशन कैसे करते हैं, तो ये जो मेथड है ये क्या है, ये वही वाला मेथड है commercial preparation of picric acid. तो इसमें होता क्या है, जब फिनॉल को हम ट्रीट करते हैं सल्फ्यूरिक एसिड से तो क्या बनता है, जो सेकंड और फोर्थ पोजीशन है, सेकंड और फोर्थ पोजीशन पे एस ओ थ्री एच आ जाता है। और जो कंपाउंड है उसका नाम क्या होता है, फिनॉल टू फोर डाइसल्फोनिक एसिड। ये कंपाउंड हमारे पास बन जाता है। अब जब हम इसको ट्रीट करते हैं कंसनट्रेटेड एच एन ओ थ्री के साथ, तो कंसनट्रेटेड एच एन ओ थ्री के साथ ट्रीटमेंट पे क्या बनता है, टू फोर सिक्स ट्राई नाइट्रोफिनॉल। ये कंपाउंड बना, इसका नाम क्या हुआ, टू फोर सिक्स ट्राई नाइट्रोफिनॉल। और इसी को हम क्या कहते हैं, इसी को हम कहते हैं पिक्रिक एसिड। तो ये हमारे पास हो गया फिनॉल, हमने इसको ट्रीट किया सल्फ्रिक एसिड से तो बना हमारे पास फिनॉल टू फोर डाइसल्फोनिक एसिड। और टू फोर डाइसल्फोनिक एसिड को जो हमने ट्रीट किया कंसनट्रेटेड नाइट्रिक एसिड के साथ, तो क्या बन गया हमारे पास, पिक्रिक एसिड बन गया। सो ये हमारे पास एक प्रॉपर वे है commercial preparation of picric acid बनाने का। सो वाई हमारे पास हो गया ये और जेड हमारे पास हो गया ये। अब क्वेश्चन पूछा है why phenol is not converted to commercially to Z by reacting with the concentrated H N O three. अब देखो, अगर हमारे पास फिनॉल है और फिनॉल को हम ट्रीट करते हैं कंसनट्रेटेड एच एन ओ थ्री के साथ, उस केस में भी जो हमारे पास पिक्रिक एसिड है वो बन जाता है। मगर यहाँ पर दिक्कत क्या आती है कि इस केस में जो पिक्रिक एसिड बनता है उसकी जो यील्ड होती है वो कम होती है। ये रिएक्शन ऐसे भी हो जाएगी मगर the yield is very poor. So इसकी यील्ड पुअर है और हम कमर्शियल प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो कमर्शियली तो हमें ये चाहिए ना कि ज़्यादा से ज़्यादा कंपाउंड हमें मिले, और यील्ड पुअर हो जाएगी तो उसमें क्या होगा, जो डिजायर्ड अमाउंट है हमें वो मिल नहीं पाएगा। इसीलिए जो इस मेथड का हम यूज़ नहीं करते हैं because the yield is very poor, हम commercial preparation of picric acid के लिए हम ये वाला मेथड यूज़ करते हैं। पहले हम सल्फ्रिक एसिड से ट्रीट करेंगे और सल्फ्रिक एसिड से ट्रीट करके हम बना लेंगे फिनॉल टू फोर डाइसल्फोनिक एसिड, उसका हम कर देंगे नाइट्रेशन, तो बन जाएगा हमारे पास पिक्रिक एसिड। तो दिस इज क्वेश्चन नंबर 52। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 53 पे। क्वेश्चन 53 क्या है कि we have a organic compound C eight H nine B R, C eight H nine B R, ये हमारे पास एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है और इसके तीन आइसोमर्स हैं ए, बी और सी। ए बी सी तीनों क्या हैं, दे ऑल थ्री आर आइसोमर्स, जिसमें से जो ए है ये ऑप्टिकली एक्टिव है। इसके अलावा जो ए और बी है देखिए white precipitate when warm with alcoholic silver nitrate.
जो ए और बी है, जब इसको हम ट्रीट करते हैं अल्कोहलिक सिल्वर नाइट्रेट के साथ, so it give white PPT. Benzoic acid, terephthalic acid and para bromo benzoic acid were obtained on the oxidation of ABC. तो देखो हमारे पास तीन कंपाउंड है ए बी सी। अगर हम इनका ऑक्सीडेशन करते हैं तो हमें मिल क्या क्या रहा है, तो आंसर हमारा यहीं से आ जाएगा। सो ए के ऑक्सीडेशन से मिल रहा है बेंजोइक एसिड, बी के ऑक्सीडेशन से मिल रहा है टेरेफ्थैलिक एसिड। सो ए के ऑक्सीडेशन से तो मिलेगा हमें benzoic acid, this is benzoic acid. इसके अलावा जो बी है, बी के ऑक्सीडेशन से मिलेगा टेरेफ्थैलिक एसिड। टेरेफ्थैलिक एसिड क्या होता है, जो सी ओ एच होता है वो दो होते हैं, और जो सी है, सी के ऑक्सीडेशन से मिलता है पैरा ब्रोमो बेंजोइक एसिड। तो जब सी को ऑक्सीडाइज करेंगे तो यहाँ पर मिल जाएगा हमें पैरा पे है ब्रोमो और है बेंजोइक एसिड हमारे पास। सो ये हमारे पास तीन चीज़ें मिल रही हैं इनके ऑक्सीडेशन से। हमें बताना है आइडेंटिफाई एबीसी, एबीसी हमें पहचानना है। अब देखो C eight H nine B R, ये हमारे पास कंपाउंड था और उससे हमें तीन चीज़ें बनानी है। देखो कार्बोक्सिलिक एसिड कैसे बनता है, उसकी ऑक्सीडेशन वाली रिएक्शन। सो देखो C eight H nine B R, अगर हमारे पास कंपाउंड ऐसा है, छः कार्बन तो हो गए रिंग से, सात आठ, आठ कार्बन हो गए। हाइड्रोजन देखो इसमें कितने हैं, तो पाँच हाइड्रोजन तो हो गए रिंग से, इसके अलावा दो यहाँ पर और दो यहाँ पर, तो पाँच चार नौ, तो ये हमारे पास कंपाउंड बन गया। अब इस कंपाउंड का अगर हम करते हैं ऑक्सीडेशन, तो अगर हम इसको ऑक्सीडाइज करेंगे तो क्या होगा, ये पूरा पार्ट जो है सी ओ एच में चला जाएगा। सो कंपाउंड ए के ऑक्सीडेशन से हमें क्या मिल गया, बेंजोइक एसिड। तो जो कंपाउंड ए है उसका नाम क्या होगा हमारे पास, टू फिनाइल इथाइल ब्रोमाइड। अब आते हैं सेकंड पार्ट पे। तो सेकंड में देखो दो सी ओ एच बन रहे हैं, इसका मतलब इसके पास दो जगह कार्बन होंगे। तो हमारे पास जो ये कंपाउंड है C eight H nine B R, इसको ऐसा अरेंज करो कि इसके पास दो जगह कार्बन आए। तो एक तो यहाँ पर जोड़ लो C H two B R और एक नीचे जोड़ लो सी एच थ्री। देखो फॉर्मूला बना C eight H nine B R. अगर हम इसका करते हैं ऑक्सीडेशन, तो इसके ऑक्सीडेशन से जो ऊपर नीचे जहाँ जहाँ कार्बन लगे हुए हैं दोनों ऑक्सीडाइज हो जाएंगे, और दोनों ऑक्सीडाइज होकर क्या बनाएंगे, C O H terephthalic acid. So ये हो गया हमारे पास कंपाउंड नंबर बी। नाम क्या होगा इसका, पैरा ब्रोमोमिथाइल टॉलिन। अब आते हैं कंपाउंड सी पे। तो सी में क्या है, एक तरफ सी ओ एच है, एक तरफ बी आर है। तो यहाँ पर क्या होगा, एक ही पोजीशन ऐसी है जो कि ऑक्सीडाइज होकर सी ओ एच दे सकती है। तो हमारे पास छह कार्बन तो ये हो गए, ये रहा सातवां कार्बन, ये रहा आठवां कार्बन और एक बी आर अटैच होगा यहाँ पर। अगर हम करते हैं इसको ऑक्सीडाइज, तो यहाँ पर क्या होगा, जो ऊपर वाला पार्ट है ऊपर वाला पार्ट चला जाएगा सी ओ एच में और जो नीचे है ये बी आर आ जाएगा। सो ये हमारे पास आ गया कंपाउंड सी। नाम क्या है इसका, पैराइथाइल ब्रोमोबेंजीन। सो इस तरह से ये हमारे पास क्वेश्चन हो गया 53। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 54 पे। तो क्वेश्चन 54 है हमारे पास, treatment of compound O with K M N O four. हमारे पास एक कंपाउंड ओ है, उसको हम ट्रीट करते हैं के एम एन ओ फोर के साथ, गिव्स पी, ये एसिड से कर रहे हैं तो हमें क्या मिलता है, पी मिलता है। Which on heating with ammonia gives Q. अगर हम इसको हीट करते हैं अमोनिया के साथ तो मिलता है हमें Q. The compound Q on treatment with B R two N H produce R.
इसको हम ट्रीट करते हैं बी आर टू और एन ए ओ एच के साथ, तो हमें मिलता है compound number R. On strong heating Q give S. Q से एस मिलता है कब? जब हम इसको हीट करते हैं strongly, which on further treatment with ethyl two bromo propanoate in presence of K O H followed by acidification gives compound T. तो जो कंपाउंड एस है उसको हम ट्रीट करते हैं कैसे, देखो on strong heating Q give S which on further treatment with ethyl two bromo propanoate, हम एस को ट्रीट करते हैं इथाइल टू ब्रोमो प्रोपेनोएट से in the presence of K O H followed by acidification. और ये हम इसको ट्रीट करें in the presence of K O H. तो पहला स्टेप हमने ये किया, दूसरा स्टेप हमने क्या किया, उसको एसिडिफाई किया, गिव कंपाउंड टी। तो क्या मिला हमें, कंपाउंड टी। तो हमें करना क्या है, फाइंड कंपाउंड आर और टी। हमें आर कंपाउंड फाइंड करना है, टी कंपाउंड फाइंड करना है। हमें जो कंपाउंड ओ है वो दे रखा है, देखो ये हमें दे रखा है कंपाउंड ओ। तो कंपाउंड ओ को हम ट्रीट करें किसके साथ में, कंपाउंड ओ को हम ट्रीट कर रहे हैं के एम एन ओ फोर और एसिड के साथ में। तो देखो के एम एन ओ फोर और एसिड, तो एसिडिक हाइड्रोलिसिस कर रहे हैं इसका। तो एसिडिक हाइड्रोलिसिस से क्या मिलेगा, जो हमारे पास ये बड़े वाले कार्बन के पार्ट्स हैं ये कन्वर्ट हो जाएंगे किसमें, they get converted to C O H. तो जब हम इसको के एम एन ओ फोर से ट्रीट किया तो हमारे पास क्या मिल गया, पी। तो ये हमारे पास आ गया कंपाउंड पी। अब इसको हम ट्रीट कर रहे हैं अमोनिया के साथ और साथ में कर दे रहे हैं इसको हीट। तो देखो जब कार्बोक्सिलिक एसिड को ट्रीट करते हैं अमोनिया के साथ तो क्या बनेगा, तो इसको हम बनाते हैं डिटेल में। तो सबसे पहली बात तो हम इसको ट्रीट करते हैं अमोनिया से। तो अमोनिया से ट्रीट करने पे क्या होता है कि यहाँ पर सी ओ ओ और ये दोनों मिलके क्या हो जाएंगे एन एच फोर, नीचे भी क्या हो जाएगा सी ओ ओ और ये हो जाएगा एन एच फोर। और फिर इसको हीट करेंगे तो हीट करने पे क्या होगा, जो वाटर है वो रिमूव हो जाता है। तो यहाँ से एच टू होगा और यहाँ से ओ, यहाँ से ओ, यहाँ से एच टू, तो दोनों तरफ से निकल गया एच टू। तो फाइनली हमारे पास बचा क्या, ऊपर बचा सी ओ और यहाँ पर है एन एच टू, यहाँ पर भी बचा सी ओ और यहाँ पर एन एच टू। क्या बन गया हमारे पास, अमाइड बन गया। और ये अमाइड क्या है हमारे पास, क्यू है ये, दिस इज कंपाउंड क्यू। और क्या निकल गया, दो मॉलिक्यूल्स ऑफ वाटर जो है वो यहाँ से रिमूव हो गए। अब जो कंपाउंड क्यू है, कंपाउंड क्यू को हमने ट्रीट किया है B R two N A H से। तो B R two N A H कौन सी रिएक्शन है, दिस इज हॉफमैन। हॉफमैन में ले गए इसे। तो हॉफमैन में क्या होता है कि जो अमाइड होता है, amide get converted to amine. So यहाँ पर क्या होगा कि जो सी ओ एन एच टू है it get converted to N H two. तो ये हमारे पास हो गया कंपाउंड आर। नाम क्या होगा इसका, वन टू डाई अमीनो बेंजीन। ये हो गया हमारे पास one two di amino benzene compound R. तो हमें आर फाइंड करना था, तो एक तो फाइंड हो गया हमारे पास। अब देखो हमने क्या किया है, जो कंपाउंड क्यू है उसे स्ट्रांगली हीट किया है। स्ट्रांगली हीट करने पे क्या बनता है, एस। सो कंपाउंड क्यू को लिख लेते हैं दोबारा से। ये कंपाउंड क्यू है, कंपाउंड क्यू को हमने स्ट्रांगली हीट करेंगे। तो देखो स्ट्रांगली हीट करने पे क्या होगा, यहाँ से एन एच टू और एक एच यहाँ से अमोनिया निकल जाएगा। और अमोनिया निकलने से क्या होगा, ये सी ओ और ये यहाँ पर सी ओ और यहाँ पर बचेगा सिर्फ एक एन एच। क्यों? क्योंकि यहाँ से एन एच थ्री निकल गया। सो ये आ गया हमारे पास कंपाउंड एस। अब कंपाउंड एस को क्या किया है हमने, कंपाउंड एस को ट्रीट किया है हमने इथाइल टू ब्रोमोप्रोपाइनेट से। अब देखो ये क्या है, एल्काइल और ये एल्कनोएट। एल्काइल एल्कनोएट क्या होते हैं? एल्काइल एल्कनोएट्स आर एस्टर्स। तो ये एस्टर है, तो बनाते हैं पहले इस कंपाउंड को, इस एस्टर को। तो ये हमारे पास हो गया इथाइल, यहाँ पर ऑक्सीजन, ये ऑक्सीजन, ये हो गया प्रोपाइनेट वाला पार्ट। नेक्स्ट देखना है हमें इथाइल वाला पार्ट, तो C H two C H three, ये हो गया इथाइल वाला पार्ट। अब देखो इसके टू पे क्या अटैच है, ब्रोमो अटैच है। तो जब टू पे ब्रोमो अटैच है तो यहाँ से एक हाइड्रोजन हटाओ और यहाँ पर क्या जोड़ दो, ब्रोमो जोड़ दो। सो ये आ गया हमारे पास पूरा compound ethyl two bromo propionate, this is ester. इससे हम ट्रीट कर रहे हैं और साथ में क्या है इसके, के ओ एच भी है। तो देखो ये जो कंपाउंड बना, नाम क्या है इस कंपाउंड का, दिस कंपाउंड इज थैलीमाइड। सबसे पहली बात तो के ओ एच से ट्रीट कर रहे हैं तो यहाँ से एच हट जाएगा और उसकी जगह क्या आ जाएगा, के आ जाएगा। तो चलो इसको बनाते हैं। ये हमारे पास आ गया पोटेशियम सॉल्ट ऑफ थैलीमाइड। इस पोटेशियम सॉल्ट ऑफ थैलीमाइड को हम ट्रीट कर रहे हैं एस्टर से। अब देखो जब इस पोटेशियम सॉल्ट ऑफ थैलीमाइड को ट्रीट करेंगे हम इस वाले कंपाउंड के साथ, तो यहाँ से क्या होगा, यहाँ से के निकल जाएगा और यहाँ से बी आर निकल जाएगा। तो के बी आर निकल गया और बाकी जो बचा उसे जोड़ो। तो ये वाला जो कार्बन है वो अटैच हो जाएगा नाइट्रोजन से, साथ में उसके अटैच है सी एच थ्री और इस वाले कार्बन के साथ अटैच क्या है सी ओ ओ और सी टू एच फाइव। ये हमारे पास जो दे रखा था इथाइल टू ब्रोमो प्रोपेनोएट, उसको हमने ऐड कर दिया थैलीमाइड के साथ, तो हमारे पास ये वाला कंपाउंड बन गया। अब क्या बोला है कि जो ये कंपाउंड बना इसको हम ट्रीट कर रहे हैं वाटर के साथ, इसका हम एसिडिक हाइड्रोलिसिस कर रहे हैं। तो जब इसको ट्रीट करेंगे वाटर के साथ तो क्या होगा, देखो यहाँ से दो वाटर मॉलिक्यूल ले लेते हैं। तो देखो यहाँ पर होगा क्या कि यहाँ से दो हाइड्रोजन निकल जाएंगे और कंपाउंड जो है इसको एक बार दोबारा से ड्रॉ करते हैं। ये जो ओ एच है एक तो यहाँ पर आ जाएगा और एक ओ एच जो है ये यहाँ पर आ जाएगा और बाकी जो ये दो हाइड्रोजन थे वो चले जाएंगे नाइट्रोजन के साथ। तो यहाँ पर क्या बन जाएगा, C H three C H, C H के साथ अटैच है एन, और यहाँ पर दो हाइड्रोजन आ गए तो एन एच टू हो गया और साथ में क्या अटैच है इसके सी ओ ओ एच। एस्टर जो है ब्रेक हो जाएगा और यहाँ से C two H five O H ये भी निकल गया। सो बने हमारे पास ये कंपाउंड्स। हमारे पास जो मेन कंपाउंड आया वो ये आ गया, नाम क्या है इसका, दिस इज थैलिक एसिड। और ये जो कंपाउंड हमारे पास बना ये है हमारे पास कंपाउंड नंबर टी। अब देखो क्या है, एक तरफ एन एच टू है एक तरफ सी ओ एच है, तो ये क्या है, ये एक अमीनो एसिड है और नाम क्या है इसका, एलानिन। सो ये हमारे पास आ गया कंपाउंड टी। तो हमारे पास पूरा क्वेश्चन, ये क्वेश्चन 2016 में आया था एडवांस में। तो देखो इसमें क्या था कि हमारे पास जो कंपाउंड दे रखा था वो ये वाला, इसको हमें सिंपली ऑक्सीडाइज करना था, हमारे पास बन गया थैलिक एसिड। जो थैलिक एसिड था, थैलिक एसिड को हमने ट्रीट किया अमोनिया से, तो हमारे पास ये बन गया अमाइड। अमाइड को हम ले गए हॉफमैन में, तो ये हमारे पास डाइमिनोबेंजीन बन गया। अब जो डाइमिनोबेंजीन था इसको हमने दोबारा से हीट किया, हीट करने पे इसका अमोनिया निकल गया। अमोनिया निकलने के बाद ये बन गया हमारे पास थैलीमाइड। अब थैलीमाइड को हमने ट्रीट किया था इस वाले कंपाउंड से, दिस इज इथाइल टू ब्रोमोप्रोपाइनेट। ये क्या था, एस्टर था। एस्टर से ट्रीट करने पे हमारे पास बना ये कंपाउंड, और इस कंपाउंड को जब हमने हाइड्रोलाइज किया तो हमारे पास एक बन गया अमीनो एसिड। तो ये था पूरा क्वेश्चन हमारे पास, क्वेश्चन नंबर 54। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 55 के ऊपर। सो हमारे पास एक एलिफेटिक अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है, इसको जब हम ट्रीट करते हैं एच टू एस ओ फोर से और एच जी एस ओ फोर से तो मिलता है हमें ये कंपाउंड। उसको जब हम ऑक्सीडाइज करते हैं कंसंट्रेटेड नाइट्रिक एसिड के साथ तो हमें मिलता है सी और डी। जब सी को हम ट्रीट करते हैं पी सी एल फाइव से तो मिलता है हमें ई, और ई को जब ट्रीट करते हैं इथेनॉल से तो मिलता है एफ। एफ जो है वो एक स्वीट स्मेलिंग कंपाउंड है, तो पता ही चल रहा है कि एफ जो है वो कोई एस्टर होगा। इसके अलावा जब हम सी को ट्रीट करते हैं इथेनॉल से इन प्रेजेंस ऑफ एसिड तो भी मिल जाता है एफ। इसका मतलब सी जो क्या है कार्बोक्सिलिक एसिड है, क्योंकि कार्बोक्सिलिक एसिड और इथेनॉल ये दोनों रिएक्ट करेंगे तो मिलेगा एस्टर। इसके अलावा कार्बोक्सिलिक एसिड को पी सी एल फाइव से करते हैं तो क्या बनता है एसिटाइल क्लोराइड, और एसिटाइल क्लोराइड को जब ट्रीट करते हैं हम अल्कोहल के साथ तो भी एस्टर बन जाता है। तो चलो लिखते हैं, देखो पहले तो कंपाउंड बी को पहचानो कि बी क्या होगा। तो बी जो बना है वो एच टू एस ओ फोर और एच जी एस ओ फोर से बना है और C three H six O है। तो देखो H two S O four H G S O four ये कहाँ पर आते थे, ये प्रिपरेशन ऑफ कीटोन्स और एल्डिहाइड में आते थे। तो यहाँ पर क्या होता है देखो, तो अगर सपोज करो मेरे पास ऐसे दो कार्बन का अल्काइन रहता है और इसको हम ट्रीट करते हैं एच टू एस ओ फोर और एच जी एस ओ फोर से, तो यहाँ पर क्या बनता है, ये टॉटोमराइज होकर किस में चला जाता है, अल्डिहाइड में चला जाता है। मगर यही अगर हमारे पास यहाँ पर तीन कार्बन का अल्काइन रहता है तो तीन कार्बन का अल्काइन जब हम इसको ट्रीट करते हैं एच जी एस ओ फोर से और एच टू एस ओ फोर से, तो ये टॉटोमराइज होकर कहाँ जाता है, ये बनाता है कीटोन। फॉर्मूला क्या बना है इसका, सी थ्री एच सिक्स ओ। तो हमारी ये वाली रिएक्शन है कि एलिफेटिक अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है जिसको हम ट्रीट कर रहे हैं एच जी एस ओ फोर से एच टू एस ओ फोर से, तो मिल रहा है बी। तो बी हमारे पास क्या हो गया, बी हमारे पास हो गया एसीटोन। रिएक्शन यहाँ से स्टार्ट है, तो बी हमारे पास हो गया एसीटोन। अब क्या कर रहे हैं हम, इस एसीटोन को हम कंसंट्रेटेड नाइट्रिक एसिड से ऑक्सीडाइज कर रहे हैं। एसीटोन को ट्रीट करेंगे कंसंट्रेटेड नाइट्रिक एसिड के साथ। क्या कर रहे हैं हम यहाँ पर, ऑक्सीडाइज कर रहे हैं। तो ऑक्सीडाइज कर रहे हैं तो क्या होगा, यहाँ से ब्रेक हो जाएगा। तो जब यहाँ से ब्रेक हो जाएगा तो एक बनेगा हमारे पास C H three C O O H और दूसरा बनेगा एच सी ओ ओ एच। तो ये हमारे पास बन जाएंगे दो कार्बोक्सिलिक एसिड्स। तो इसको हम मान लेते हैं सी और इसको मान लेते हैं डी। तो सी क्या आ गया हमारे पास, सी इज इथेनोइक एसिड और डी क्या है, डी इज फॉर्मिक एसिड। अब देखो सी को ट्रीट कर रहे हैं पी सी एल फाइव के साथ तो बन रहा है ई। तो सी को दोबारा लिख लेते हैं, सी हमारे पास क्या था, C H three C O O H. इसको जब ट्रीट करेंगे हम पी सी एल फाइव के साथ तो देखो कार्बोक्सिलिक एसिड रिएक्शन पढ़ी है तो उसमें क्या होता है, जब इसको ट्रीट करेंगे पी सी एल फाइव के साथ तो क्या बन जाएगा, ये, ये बन जाएगा एसिटाइल क्लोराइड। फिर क्या किया था, इस एसिटाइल क्लोराइड को हमने ट्रीट किया है किसके साथ, इथेनॉल के साथ। तो जब इस एसिटाइल क्लोराइड को ट्रीट करेंगे इथेनॉल के साथ तो क्या होगा, यहाँ से एच और यहाँ से सी एल, एच सी एल निकल गया और जो बचा उससे जोड़ दो तो क्या बचा, C H three C O फिर यहाँ से O और सी टू एच फाइव, ये बन गया हमारे पास इथाइल इथेनोएट। एस्टर बन गया फ्रूटी स्मेलिंग कंपाउंड। और ये कंपाउंड क्या हमारा, दिस कंपाउंड इज एफ। यहाँ बोला था ना सी फाइव के साथ क्या बनेगा, ई, ई क्या बन गया हमारे पास एसिटाइल क्लोराइड, उसको हमने ट्रीट किया इथेनॉल के साथ तो बन गया हमारे पास क्या इथाइल इथेनोएट एस्टर। इसके अलावा जब सी को हम ट्रीट करते हैं इथेनॉल के साथ तो भी एफ बनता है। अब देखो ये रिएक्शन तो पता ही है कि अगर हमारे पास कार्बोक्सिलिक एसिड है और अल्कोहल है, इसको हम ट्रीट करते हैं इन प्रेजेंस ऑफ एसिड, तो यहाँ पे से क्या होगा, यहाँ से OH और यहाँ से H, ये निकल जाएगा और क्या बन जाएगा, दोबारा से वही बन गया हमारे पास कंपाउंड एस्टर। ये कंपाउंड क्या है, एफ इथाइल इथेनोएट। सो ये हो गया हमारे पास क्वेश्चन नंबर 55। सारी चीजें आ गई यहाँ पर। ये हमारे पास क्या आया, ये आ गया प्रोपाइन, जो बी है, बी हमारे पास क्या आ गया, एसीटोन आ गया। जो सी और डी है वो इथेनोइक एसिड और फॉर्मिक एसिड आ गए। जो ई है वो आ गया एसिटाइल क्लोराइड, और जो एफ आ गया वो आ गया इथाइल इथेनोएट। तो इस तरह से ये जो क्वेश्चन है ये पूरा होता है।